हम महगोरी माता की भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नव राते में इनके रूप को ध्याते हैं भगतों को लगाए पार नवलातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार गौरवर्ण है माता का और भी सबप है ये सवार अपने चार भुजाओं में रही अस्त्र सस्त्र ये था श्वयत वस्त्र पहने है माने मुखणा चाद ससी तल माहगारी माता देती है भगतों कूत तमफल एक हाथ में है डमरू दूजे तिर सूल लिया एक हाथ है वरमुत्रा और तूजा अभै किया शांती मुद्रा में लग माता फूलो सी को मल माहगारी के वंदन से मन होता है सीतल क्रोध नहावी होता जो जन्मा को ध्याते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नव राते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नव रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार अपने पुर्व जनम में सतीय बन कर आई थी ती नव रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार अपने पुर्व जनम में सतीय बन कर आई थी भोले नाथ के संगईन होने शादी रचाई थी लेकिन पिता दच्छ ने कर दी अभोले का अपमान हवन कुंड में कूद के दे दी माने अपनी जान परवत राज हिमाले की फिर पुत्री बन आई पूर्व जनम की इच्छा पूरी अब करनी चाही हर एक जनम सिव को पाना मन में किया विचार लेकिन बिना तपस्या के ना इसके है आसार बिछुड सती से भोले ध्यान में बैठे ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नव राते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नव रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार नव रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार नारत जी ने आकर के माता को किया नमन बोले गौरा मुनिवर क्या है आने का कारण नारायन नारायन कर वो लगे है फिर मुसका ने बोले मैं क्या बतलाओं मा आप तो सब कुछ जाने जानता हूं मैं स्यू संकर को आपने वरना है बड़ा कठिन तप लेकिन इसके लिए तो करना है करके घोर तपस्या आप स्यू संकर को पाओगी तपका आचरन करने वाली माता कहलाओगी इतना कहकर नारद जीतों लोट ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नवराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार इनके पिता को हो गई इनके विवाह की चिंता पारवती का खोजने वर एक पंडित को भेजा दसों दिसाओं में वह पंडित घूम के आया है कोई योग्यवल पारवती के लिए ना पाया है बोली पारवती है पंडित जाओ तुम के लाज स्यू संकर है मेरा वर जो करता वही निवाज कहने से गौरा के पंडित है कैलास पे आए देखा के एक योगी बैठा वहां पिध्यान लगाए देखके बूढे बाबा को पंडित घबराते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नौ राते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौ रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार फिर पंडित ने जा करके है सुको किया नमन बोले सुहे पंडित बतलाओ आने का कारण बोला पंडित राजा हिमाले के यहां से मैं आया पुत्री पारवती का विवाह आपसे करना चाहा जिद है पारवती की विवाह बस आपसे करना है बड़ा घोर तप पड़ जाए चाहे उनको करना है बैठ गई है तप करने जब तक आप ना माने अंतर यामी हो खुद ही भोले आप सब जाने अब माता की तप की कहानी तुम्हें सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नवराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्यूहार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्यूहार भगतों को लगाए पार जानत थी मागवरा ऐसे स्यू ना मानेंगे इसलिए वो करने तपस्या गई है जंगल में बैठ गई वह ध्याने लगा कर स्यू ही स्यू धाए कई हजारों वर्सों तक बस कंद मूल फल खाए कंद मूल फल छोड़ दिये फिर खाए पत्ते बेल मा की महि मामा ही जाने कैसा अजब है खेल पेड से तूटे सूखे पत्ते खाने लगी माता घोर तपस्या इनके जैसी कौन है कर पाता देख के ब्रह्मा विश्णू चिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नवराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार सूखे पत्ते खाने से पड़ा इनका नाम अपरणा ठान लिया था माताने बस सिवको है वरना ऐसा घोर तप करने से हुई इनकी काया जर जर रही अटल अपने निश्चे पे रही घोर तप कर फिर तो माने खाने छोड़ दिये सूखे पत्ते भी बोले ब्रम्हा विश्णू यह संभो है आप से ही ऐसे घोर तपस्या आज तक कोई ना कर पाया ब्रम्ह चारणी नाम मात का तब ही कहलाया भोले नाथ को हम विवाह के लिए मनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नवराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार हुई तपस्या पूरी आप की लोट के घर जाओ है वरदान कि स्यू संकर को पती रूप में पाओ फिर दोनों आए कैला सिप स्यू संकर को मनाने भोले तो भोले हैं इनकी माया यही है जाने खत्म हुआ है भोले अब तो बरसों का इंतिजार करो विवाहब पारवती से जग का हो उत्धार कहने लग की भोले जैसी आपकी है इच्छा आज्या आपकी सपने में भी टाल नहीं सकता ब्रह्मा विश्णू के कहने से मान वो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नवराते में इनके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार गोर तपस्या करने से हुई जर जर इनकी काया शाम वर्ण भी हुआ बड़ा ना भोले को भाया गंगा जल में ले जाकर इनको असनान कराया शाम वर्ण से गोर वर्ण काया तब तो हो पाया गोर वर्ण के कारण ही मह गोरी कहते हैं अंग संग इनके भोले जी सदा ही रहते हैं करगंगा असनाने हुआ है मन भी बड़ा ही सीतल लगती है इस रूप में माता फूलों सी कोमल भक्त बड़े विरले होते जो दर्सन पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठवे नव राते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नव रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार भगतों पे करती है सदा ही महगोरी उपकार सबसे सीतल रूप है यूंतों मा के रूप हजार हर एक रूप में माता भगतों पे किर्पा करती जैकारों से गूज रहे ये अंबर और धर्ती आता है जब जब पावन नो रातों का त्यों हार हंस राज रिलहन करता है दर्सन हर एक बाद डी अस पाल पे रखना अपनी महर शार दा माता फोजी सुरेश तरी किर्पा बिन और न कुछ भी चाहता धंदोलत का क्या है ये तो आते जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आठ वे नो राते में इनके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्यों हार भगतों को लगाएं पार